दाइक्जाम वायर में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे संधी एवं संधी विछेद पर इस वीडियो में हम स्वर संधी भी बात करेंगे ठीक है और इसके बाद जो वीडियो होगी इसमें वेंजन संधी और इसके बाद विसर्ग संधी पर ठीक है वीडियो लंबी नहोँ जा इसलिए अलग-अलग कावर किया गया है थीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे पहले हम देखेंगे संधी की परिभाशा, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधी कहा जाता है ठीक है दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन होता है उसी को संधी कहा जाता है ठीक है इसे याद रखिएगा कभी कभी लिखनी के लिए भी आता है जैसे BPSC के एक्जाम में पुछा जाता है संधी किसे कहते हैं संदी के कितने प्रकार होते हैं इस तरह से पूछा गया है तीक है अब इसके बाद हम संदी के भेदों को देखते हैं तो संदी के तीन ही भेद होते हैं या तीन प्रकार होते हैं जिन में पहला है स्वर संदी ठीक है दूसरा है वियंजन संदी और तीसरा है विसर्ग संदी ठ ठीक है और अगली वीडियो में व्यंजन संधी और विसर्ग संधी पर बात करेंगे ठीक है वीडियो लंबी न हो जाए इसलिए स्वर्षंधी को अलग कवर किया गया है तो स्वर्षंधी में जो स्वर्षंधी के भेद हैं उनमें पहला है दीर्ग संधी ठीक है गुण संधी वृद्धी संदी इसके बाद यन संदी और आयादी संदी ठीक है और एक और होता है च्छठवान पूंड रूप संदी ठीक है जन्नली आपने पांची भेद पड़े होंगे ठीक है दीर्ग गुण वरिधी यन और अयादी पूर्ण रूप संधी को शायद आपने नहीं पढ़ा होगा ठीक है तो इसको भी बताएंगे ये क्या है तो सबसे पहले चलिए देखते हैं स्वर्ण संधियों में दीर्ग संधी ठीक है तो दीर्ग संधी का जो सुत्र होता है वो है अकह स्वर्णे दीर्गह ठीक है अकह स्वर्णे दीर्गह इसमें आप देखेंगे इस वर्ण को देख लीजिए आखो और स्वर्णे यानि कि स्वर्ण होंगे सजाती होंगे यानि कि समान स्वर होंगे और दीर्ग से संधी का नाम है अंत में ठीक है दीर्ग संधी तो समान सवर होंगे सवर चाहे हरस हों या दिर्ग हों उनके मिलने के बाद जो उनका रूप हो दिर्ग हो जाता है ठीक है सवर हरस हों या दिर्ग हों इसे मतलब नहीं है समान होने चाहिए सजाती होने चाहिए सवर्ण होने चाहिए तो ये बीच में स्वरन लिखा हुआ है, इससे आप समझ जाएंगे कि समान स्वरों की बात कर रहा है, सजाती की बात कर रहा है ठीक है, और शुरुवात किस से होगी? आ से होगी ठीक है, अकह स्वरने दीर्ग, ये है, सुत्र इसे याद रखेगा आगे हम देखते हैं, कैसे? तो आप देखेंगे आ है, ठीक है? हरस्व आ, ठीक है, जो छोटा आ होता है, ठीक है, यहाँ पहले समझ लीजिए क्योंकि हम आगे हरस्व और दीर्ग का ही नाम लेंगे, ठीक है? छोटा आ या बड़ा आ नहीं कहेंगे, ठीक है, आप competitive examination की त्यारी कर रहे हैं और इस लेवल पर छोटा आ और बड़ा आ बोलना शुभा नहीं देता है, ठीक है? तो छोटा आ जो होता है, इसे हरस्व कहा जाता है, ठीक है? हरस्व आ हो गया, ठीक है? और जो बड़ा आ है, इसे हम बोलेंगे, दीर्ग आ, ठीक है? तो इसी तरह से जो भी वर्ण छोटा होगा, वो हरस्व हो जाएगा, जैसे हरस्व ई हो गया, हरस्व उ हो गया, ठीक है? और दीर्ग ई या दीर्ग उ, ठीक है? तो हरस्व आ के साथ हरस्व या दिर्ग आ हो तो रूप क्या होगा रूप दिर्ग ही होगा ठीक है इसी तरह से दिर्ग आ के साथ हरस्व या दिर्ग आ हो तो रूप दिर्ग हो जाएगा ठीक है बस यही इसमें समझना था ठीक है तो इसमें एक्जामपल देख लीजे धन प् प्रारंबिक शब्द क्या है ना है धन है जिसमें ना और इसमें जो परवर्ती शब्द है उसका आ ठीक है ये जो आ है परवर्ती शब्द का ये ना में जुड़ जाएगा तो हमारा शब्द बन जाएगा ना ठीक है तो ये तो दोनों हट गए ठीक है अब क्या बचा हमारे प हरस्व समान स्वर होंगे पहली बात याद रखिएगा समान स्वर चाहे वो दीर्ग हों चाहे हरस्व हों जैसे आप यहाँ पर आ देख रहे हैं हरस्व है और यह दीर्ग है किसके साथ मिलना है यहाँ तो यहाँ पर देख रहे हैं अभीस्ट इसी तरह से परी प्लस एक्छा ठीक है क्या हो गया परीक्छा ठीक है यहां पे आप देख रहे हैं हरस्व ई है और इधर दिर्ग ई है तो दोनों का रूप क्या हो गया दिर्ग हो गया ठीक है इसी तरह से रजनी प्लस इस से ले करके दीर्ग उ तक आएंगे ठीक है और समान स्वरों को जोड़ेंगे ठीक है इसमें इतना आपको याद रखना है समान स्वर होंगे चाहिए वो हरस हो या दीर्ग हो इसी को कहते हैं दीरग संधी अकह स्वरने दीरग इसके बाद इसके बाद हम देखेंगे गुण संदी गुण संदी का सूतर होता है आद गुण ठीक है इस सूतर को याद रखेगा इसमें जो प्रारंब में आ दिया है दिर्ग आ इसी को हम देखेंगे ठीक है आ मिंस यहाँ पे हरस आ होगा या दिर्ग आ होगा और उसमें जो हम एड करें तो उनका रूप क्या हो जाएगा जब हरसु आ या दिर्ग जोड़ेंगे तो ए हो जाएगा इसी तरह से हरसु या दिर्ग उ एड़ करेंगे तो ओ हो जाएगा और री एड़ करने पर अर हो जाएगा ठीक है यहीए गुन संद्धी ठीक है इसको याद रिखने के एक तरीका और भी है आप गोवा कोड याद रख लीजेगा ठीक है गोवा तो जी से यहां पर देखेंगे गुन संदी हो गया और ओ से क्या हो जाएगा जब आ में आप इस उत्विद को भी याद रखेंगे कोड को भी य यानिंगी आज होगा आ ये का नाम कि पार्सव और भी उनको एड़ करने पर ओ हो गया ठीक है ये हो गया ठीक है यह हो गया ठीक है तो गुवा कोड याद रखेंगे ठीक है, इक्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे नर प्लस इंद्र, नरेंद्र, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसमें, हरस्व A है और इधर क्या है, हरस्व E है, तो हरस्व A और E मिलकर कि क्या हो गया, ए हो गया, ठीक है, जो कि आप मातरा द देखने उपर नरेंद्र हो गया ठीक है इसी तरह से यहां पर भी वही है परम प्लस इश्वर परमेश्वर हो गया इसी तरह से नर प्लस उत्तम नर उत्तम हो गया ठीक है इसके बाद नील प्लस उत्पल नील उत्पल हो गया ठीक है यह भी ठीक है इसी तरह से जल प्लस उर्म जलोर मी हो गया और अगला है महापलस रिशी महर्शी हो गया ठीक है यहाँ पे आप देख रहे हैं दीर्ग आ है और इधर है री तो इनका रूप उपर आपने देखा क्या हो जाएगा अर हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं महापलस रिशी महर महर आप दे है वरिद्धी रेची ठीक है यहां पर क्या होगा दो मात्रें होंगी ठीक है वरिद्धी हो रही है ठीक है बस ऐसे समझ लीजिएगा ठीक है उपर गुण में सिंगल मात्रा थी एक मात्रा थी तो यहां पर आप क्या देखेंगे यहां पर वरिद्धी होई यहां पर दो मात्र देखते ही आप जान जाएंगे ठीक है तो हरस्व आ या दीर्ग आ के साथ हरस्व ए या दीर्ग आएगा तो क्या हो जाएगा ए इसी तरह से हरस्व आ और दीर्ग आ के साथ ओ या ओ होगा तो क्या हो जाएगा ओ हो जाएगा ठीक है यह आपको बस याद रखना इतना ही इसमे है ठीक है हर सोय दिर के हां कि पजब तीक है example देख लिजिए giace म्ल प्लस एक क्यों कि क्या हो जाएगा मत एक क्या यहां पे आप क्या देख संदी विच्छेत भी कर पाएंगे ठीक है और साथी साथ संदी का नाम भी बता पाएंगे कि कौन सी संदी इसमें है दो मातरें आप देखेंगे उपर मतैक में दो मातरें लगी है वनोशद में दो मातरें लगी है ठीक है तो आप देखते ही जान जाएंगे कि यहाँ पर वृद्धी संदी है ठीक है वृद्धी हो रहे हैं यह दो मातरे हैं बस इस तरह से आपको याद रखना है ठीक है संदी विछे तो आप करही लेते होंगे ठीक है इसके बाद अगला है महापलस आउधार्य मिन्स महोधार्य हो ए या तो हरस्व हो या दिर्ग हो इसी में इसके पस्चाथ ठीक है हरस्व या दिर्ग ए के पस्चाथ आपका हरस्व आ दिर्ग आ हरस्व दिर्ग आ हरस्व दिर्ग ओ हरस्व ए दिर्ग ए ये वर्ण हो तो उनका रूप क्या हो जाता है ये आपको देखना है क्या हो जाता है E को यनची या हो जाएगा ठीक है देखिए यदि हरसव E या दिर्ग E के पस्चाथ आ आता है हरसव तो वो हो गया या दिर्ग आएगा तो उसमें या हो जाएगा मातरा लग जाएगी ठीक है इसी तरह से हरसव U तो यू हो जाएगा ठीक है दिर्ग होगा तो यू फिर इसी तरह से ये, ये, यो यू हो जाएगा ठीक है असानी से आप समझ रहे होंगे ठीक है उदाहरन देख लेते हैं जैसे अती प्लस अल्प ठीक है तो यहां पे क्या है हरस्व इ है और इधर क्या है आ है, तो मिल करके क्या हो जाएगा या हो जाएगा ठीक है अती प्लस अल्प मिल के क्या हो गया अती यल्प हो गया, यहां पे क्या आप देख रहे हैं या हो गया, इसी तरह से इती प्लस आ दी मिल के क्या हो जाएगा इत्यादी, ठीक है यहां पे आप देख रहे हैं या हो गया, ठीक है, क्योंकि हरस्व E के साथ यहां पे A देख रहे हैं, A एड़ हुआ है, इसी तरह से अति प्लस उत्तम मिलके अति उत्तम हो गया, ठीक है, क्योंकि यहां पे हरस्व O है, तो यहां पे मत्रा, आप देख रहे हैं, छोटा O की और अति प्लस ओज अतियोज हो गया ठीक है यही है आपकी कौनसी संदी इको यनची अर्थात यन संदी ठीक है शुत्र को याद रखिएगा इसी तरह से अब यहाँ पर ई और ई देखा अपने हरस और दिर्ग इसके पस्चात अगला है इसी में यन संदी में हरस ओ या दिर्ग ओ के साथ ठीक है हरस ओ या दिर्ग ओ के साथ शेस वर्ण एड़ करेंगे ठीक है पहले आपने ई हरस या दिर्ग देखा तो इसकी जगा पर हरस ओ या दिर्ग ओ था ठीक है अब यहाँ पर जो वर्ण थे हरस ओ या दिर्ग ओ वो यहाँ पर आ गए ठीक है औ और जो ई हरस्व या दिर्ग थी वो यहां पे आ गई ठीक है तो अब यहां पे क्या हो जाएगा वा हो जाएगा ठीक है जहां पे हरस्व आ होगा वहां पे वा ठीक है इसी तरह से उपर या देखा आपने यहां पे वा हो जाएगा बाकी सेम पैटर्न होगा ठीक है वी वे वे ठीक है जहाँ ए है तो वहाँ पे वी हो जाएगा हरसो होगी तो दिर्व होगी तो वी हो जाएगा ठीक है बड़ी की मातरा अर्थात हरसो ए तो वी हो जाएगा ठीक है यह आपको याद रखना है ठीक है एक्जांपल देख लें सू पलस अल्प ठीक है तो यहाँ पे आपनी क मिलके क्या हो गया स्वागत ठीक है यह ऊ इसमें आ गया ठीक है अनू इसका सूतर होता है यह सूतर याद रखेगा तो प्रारंब में आप ए देख रहे हैं तो इसमें इसका मतलब क्या हो गया प्राएग ए होगा यहां ए होगा उसमें भिन स्वर को एड़ करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा ए ए चो ए ठीक है इसमें आप ए देख रहे हैं तो ए हो गया फिर उसके बाद आयाव आय फिर आगे देखेंगे आय आय अव आव हो जाएगा ठीक है जहां पर ओ होगा ठीक है ओ होगा वहां पर आव हो जाएगा आव होगा तो वहां पर आव हो जाएगा इसी तरह से यहाँ पर A होगा तो A हो जाएगा A होगा तो A हो जाएगा बस इतना याद रखेगा अई, आए, अव, आव ये भी आप देख रहे हैं करम से आ रहा है A, A, O, आओ ठीक है वर्ण माला में भी करम से आते हैं तो इसे भी करम से याद रख लें इसी तरह से ने, पलस अक मिलके क्या हो गया नायक, ठीक है इसी तरह से आगे देखेंगे O, पलस इत्र तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं O, और हरस इ, मिलके क्या हो गया पवित्र, ठीक है अव, अव हो गया, ठीक है पव इत्र पवित्र ठीक है इसी तरह से पो प्लस अक पावक ठीक है यहां पे अक आ गया ठीक है इसी तरह से गय प्लस अक गायक हो गया ठीक है तो इस तरह से यह संदी विछेद हो गया ठीक है संदी विछेद यहां संदी आप कर सकते हैं सुत्रों के अनुसार ठीक है और आप ये भी पहचान सकते हैं कि यहाँ पर कौन सी संधी इसके पस्चात हम देखेंगे स्वर्ष संधी का छठवा रूप पूर्व रूप संधी ठीक है छठवा प्रकार है पूर्व रूप संधी जो आपने पुस्तकों में नहीं पढ़ा होगा और नहीं आपने यूटूब पर किसी वीडियो में देखा होगा स्वर्ष संधी का ये छठवा भेद है तो देखते हैं क्या होता है पूर्व रूप संधी में आपने अक्सर पुस्तकों में पढ़ा होगा एक चिन होता है जो S जैसा होता है जिसे आ ही पढ़ा जाता है कुछ इस तरीका बना होता है इसी से संबंदित है ये पूर्व रूप संधी तो याद रखेगा ए या ओ के पस्चाथ यदि आ हो ठीक है तो इस आ के स्थान पर जो हमारा चिन होगा वो क्या होगा ये वाला आ होगा ठीक है इस तरह से बस यही है पूर्व रूप संधी ए या ओ के पस्चाथ यदि आ हो ठीक है हरस्व आ याद रखेगा ठीक है हरस्व आ हो या फिर दीर्ग आ हो ठीक है यही है पूर्व रूप संधी ये आपको याद रखना है सूत्र उदाहरन से समझते हैं और उदाहरन लेते हैं लोको ठीक है पलस अयम ठीक है तो यहां पे आपने क्या देखा इसमें ओ दिया हुआ है और यहां पे आप क्या देख रहे हैं आ है ठीक है तो ओ के पस्चाद क्या आया हरस्व आ तो रूप क्या हो जाएगा ये वाला आ हो जाएगा ठीक है किसकी जगा पर इस आ की जगा पर ठीक है ये वाला जो आ है हट जाएगा तो क्या बन जाएगा शब्द लोको आयम ठीक है इस तरह से लिखा जाएगा ठीक है ये वाला जो आ है इसको हमने हटा दिया इसकी जगा प हैं हरे ठीक है हरे प्लस आओ ठीक है यहां पे आपने क्या देखा ए है ठीक है और यहां पे आपने क्या देखा आ दीर्ग आ है ठीक है यह के पस्चा दीर्ग आ तो रूप क्या हो जाएगा आ वाला ठीक है तो यह क्या शब्द हो जाएगा हरे ओ ठीक है, हरे, यह अटा, इसको हटा देंगे, तो इसकी जापी क्या आ जाएगा, यह वल आ जाएगा, और इस तरह से लिखा जाएगा, हरे ओ, ठीक है, यही है, पूरवरूप संधी, ठीक है, कभी-कभी पूछा जाता है, परिच्छों में, एक-दो बार पूछा भी गया है, क इसमें, जो संधी पूछा जाएगा, कौन सी है, तो आपका अंसर होगा, पूरवरूप संधी, ठीक है, यही था, स्वरसंधी से संबंदिद, छे बेद, जो आपने देखे, ठीक है, यदि चैनल पर पहली बार आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन अवस् वीडियो को लाइक भी कर देगा, वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धहनेवाद,